नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। So State Bank of Mauritius, जिसका एक इंडिया में सब्सिडरी चल रहा था एसबीएम इंडिया के नाम से, उसके ऊपर rbi के द्वारा एक तरीके से बैन लगा दिया गया है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे फाइनेंशियल एक्सप्रेस की ये खबर है जो कि आज से दो दिन पहले सामने आई थी। RBI directs SBM bank to stop all transactions under the LRS. LRS basically stands for the Liberalised Remittance Scheme. और ये वाला जो प्रतिबंध जो कि rbi के द्वारा एसबीएम इंडिया के ऊपर लगाया गया है, इसका जो डायरेक्ट इंपैक्ट है वो इंडिया में फंक्शन करने वाली कई सारी जो फिनटेक फर्म्स हैं उनके ऊपर हमें देखने को मिला है। RBI's ban on SBM banks forex transactions hurts the fintech firms. और यहां पर भी आप देख पाएंगे इकोनॉमिक टाइम्स की आज सुबह की ही खबर सामने आई है कि multiple fintech firms have been impacted with RBI's order against SBM India. तो सबसे पहले तो हमारे लिए समझना काफी इंपॉर्टेंट है कि आखिरकार ये एसबीएम इंडिया जो है वो क्या चीज है, इंडिया में क्यों फंक्शन कर रही है, किस बेसिस पे इसको इंडिया में अलाउ किया गया था और आज किस वजह से rbi के द्वारा इसकी जो ट्रांजैक्शंस हैं उसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है और किस वजह से फिनटेक फर्म्स इसकी वजह से इंपैक्ट हो रही हैं, उसको भी समझना इंपॉर्टेंट बन जाता है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं using this particular Telegram channel जो कि आपके सामने हमने लिखा हुआ है। All right, so I am sure आपने जुपिटर का या फिर niyo एक्स का नाम सुना होगा। नहीं सुना हुआ तब भी कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूं कि ये बेसिकली क्या चीजें हैं। दोस्तों ये है एक तरीके से Neobanks. Neobanks का जो कॉन्सेप्ट है ये rbi के द्वारा लाया गया था। ऐसे बैंक्स जिनकी कोई भी आपको फिजिकल प्रेजेंस देखने को नहीं मिलेगी, मतलब कि इसमें जो बैंकिंग होती है वो कंप्लीटली ऑनलाइन होती है, आपको इसकी सिंगल ब्रांच भी देखने को नहीं मिलेगी एज कंपेयर टू दूसरे बैंक्स जैसे कि SBI bank, HDFC bank, AU bank, Equitas bank, उनकी आपको ब्रांचेस देखने को मिलती हैं, लेकिन इसमें आपको कोई भी ब्रांच देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन सर्विसेज ऑलमोस्ट आपको सभी देखने को मिल जाती हैं। सो Neobanks की बड़ी सिंपल डेफिनेशन है, ये ऐसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो कि डिजाइन करे गए हैं in order to give customers a cheaper alternative to traditional banks. और ये वाले जो बैंक्स हैं इनको डायरेक्टली rbi लाइसेंस नहीं देती है। ये बेसिकली rbi कहती है कि अगर आपको एक niyo बैंक बनना है तो you have to partner with an existing bank जिसको कि हमने बैंक लाइसेंस दिया हुआ है। In India, these firms do not have a bank license of their own, but they can rely on bank partners in order to offer the licensed services. और इसी के एग्जाम्पल्स हैं जिसमें कि हम लोग जुपिटर, niyo की बात करते हैं या फिर रेजर पे एक्स की बात करते हैं। ये सारे के सारे Neobanks के एग्जाम्पल्स हैं। और ये वाली जो मैंने एप्स का नाम लिया जुपिटर और niyo, इसी की संदर्भ में, इसी के कॉन्टेक्स्ट में हम लोग बात करते हैं एसबीएम इंडिया के बारे में। सो, आज से कई साल पहले की बात है, State Bank of Mauritius जिसका नाम एसबीएम है, इन्होंने अपनी एक सब्सिडरी को ओपन किया sbm bank इंडिया के नाम से। ये पहला वो बैंक था which received a banking licence from India's RBI to establish a universal banking business in the country as a wholly owned subsidiary. और ये 1 दिसंबर 2018 को इनकॉर्पोरेट किया गया था। इसका जो मुख्यालय है वो आपको मुंबई में देखने को मिल जाता है। जो ये वाला बैंक इंडिया में आया था, जो कि एसबीएम का सब्सिडरी था एसबीएम इंडिया, इसने दोस्तों इंडिया में आकर के कई सारी ऐप्स के साथ कोलैबोरेशन किया, कई सारी ऐप्स के साथ एसोसिएशन बनाई। आप यहाँ पे देखेंगे नवंबर 12 2021 की खबर है, Niyo and SBM bank to launch upgraded Niyo global experience for the passport holders. और ये केवल एक उदाहरण है, यहां पर आप इसकी पूरी लिस्ट देख सकते हैं। sbm bank के द्वारा इंडिया में लेंडिंग कार्ड के साथ इन्होंने कोलैबोरेशन किया, उसके बाद इन्होंने यहां पर कोलैबोरेशन किया वन कार्ड के साथ, फिर इन्होंने क्रेड एवेन्यू के साथ कोलैबोरेशन किया, इन्होंने वेस्टेड के साथ किया, पैसा बाजार के साथ किया, इन्होंने niyo के साथ किया, यू ग्रो कैपिटल के साथ किया, उसके बाद इन्होंने मास्टर कार्ड के साथ भी किया, उसके बाद इन्होंने यहां पे देखेंगे तो और भी बहुत सारी कंपनीज आएंगी, आर्या के साथ किया, वक्रांगी के साथ किया, भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के साथ किया, अलग-अलग इंडिया बेस्ड कंपनीज के साथ sbm bank ने यहाँ पे कोलैबोरेशन करी थी। तो वो वाली जो ऐप्स थी, जब उन्होंने sbm bank के साथ कोलैबोरेशन करी और क्योंकि sbm bank को rbi ने लाइसेंस दिया हुआ है, तो वो वाला पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम है वो एक तरीके से neobank बन जाता, वो एक तरीके से neobank बन जाता है। और यहां पर आप देखेंगे तो ये niyo ने एसबीएम के साथ हाथ मिलाया, तो ये पूरा का पूरा क्या बन गया, ये पूरी की पूरी जो एंटिटी है ये बन जाती है एक neobank. और यहां पर भी आप देख पाएंगे एक और इसका बड़ा अच्छा एग्जांपल है, ये वाली जो एप्स जो कि इंडिया में फंक्शन कर रही हैं which go by the name of Vested and Ind Money, ये ऐसी एप्स हैं जिसके माध्यम से आप भारत में बैठकर यूएस के स्टॉक्स में निवेश कर सकते हैं। और ये वाली जो एप्स हैं इन्होंने भी बेसिकली एसबीएम के साथ हाथ मिलाया हुआ है, वेस्टेड ने भी एसबीएम के साथ हाथ मिलाया हुआ है और इंड मनी ने भी एसबीएम के साथ हाथ मिलाया हुआ है। इसमें कैसे काम होता है, फॉर एग्जांपल कोई यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर है, उसने sbm bank में जाके पैसा जमा किया, sbm bank उस पैसे को भेजेगा यूएसए, जिसके माध्यम से आप बेसिकली जाकर के यूएस के स्टॉक्स में निवेश कर पाएंगे। ये देखिए, Vested Finance ties up with SBM bank for the forex transfers, ये खबर 13 अक्टूबर 2021 की है। यहां पर आप देखेंगे 14 अक्टूबर SBM partner Vested to help Indians buy US stocks online. तो इसके माध्यम से आप लोग जो है वो घर बैठे बैठे अपने यूएस के स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि ये जो इंडिया बेस्ड ऐप्स हैं, ये सारी की सारी जुपिटर, niyo, वेस्टेड, इंड मनी या फिर रेजर पे, इन्होंने आखिरकार sbm bank के साथ ही पार्टनरशिप क्यों करी? इसका सिंपल आंसर है कॉस्ट। देखिए, जो ये वाले बैंकिंग सॉफ्टवेयर हैं या जो ये वाली बैंकिंग एप्लीकेशंस हैं, ये आपको सस्ते दाम में सेवाएं देना चाहती हैं और यहाँ पर सबसे मेन चीज होती है कॉस्ट। हमें कॉस्ट को मिनिमाइज करना है। sbm bank के खर्चे काफी कम हैं, इन्होंने इनके साथ कोलैबोरेट किया सो दैट इनके जो एक्सपेंसेस हैं वो यहाँ पर बच सकें। लेकिन अब हमारे सामने ये चीज आती है कि rbi के द्वारा कहा गया SBM bank to stop all transactions under the LRS. LRS क्या चीज है? ये दोस्तों एसबीआई के द्वारा शुरू की जाने वाली Liberalised Remittance Scheme है। यहां पर एलआरएस, एलआरएस के बारे में बात करेंगे तो इस स्कीम को RBI के द्वारा 2004 में इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके माध्यम से क्या होता है कि कोई भी जो इंडियन सिटीजन है वो मान लीजिए इंडिया के बाहर पैसा भेजना चाहता है, किसी और कंट्री में पैसे को रेमिट करना चाहता है, तो वो एक वित्तीय वर्ष में मैक्सिमम 2.5 लाख यूएस डॉलर्स तक का जो पैसा है उसको रेमिट कर सकता है as per the provisions of the liberalised remittance scheme. ये वाली जो स्कीम थी इसी के तहत कहा गया है sbm bank को कि आपको अब एक सिंगल पेनी भी आप बाहर नहीं भेज सकते हैं। सबसे पहले यहां पे बैन क्यों लगाया गया, तो rbi ने इस चीज को लेकर बहुत क्लैरिटी नहीं दी है। आप यहां पे देखेंगे बहुत ही छोटी सी प्रेस रिलीज हुई थी ऑन इट्स वेबसाइट, जिसके माध्यम से rbi ने कहा that the action against the bank is based on certain material supervisory concerns observed in the bank without giving any details. There is a possibility कि क्योंकि इसका लेना देना जो है वो mauritius के साथ है और mauritius आपको मालूम होगा टैक्स हेवन माना जाता है, मतलब कि mauritius में कई सारी कंपनीज टैक्स की चोरी करती हैं, टैक्स को बचाने की कोशिश करती हैं, और इसीलिए शायद that might be one reason जिसके चलते ये रेडार में आया है, लेकिन एग्जैक्ट रीजनिंग हमारे सामने नहीं आई है। लेकिन इसके इंप्लीकेशंस क्या है कि अब देखिए जो भी यहाँ पे इंडिया में लोग बैठे हुए थे जो कि sbm bank का इस्तेमाल करके यूएस के स्टॉक्स में निवेश कर रहे थे, या फिर जो ये niyo बैंक्स में जिनके अकाउंट्स ओपन हो रखे थे जो कि sbm bank के साथ संबंधित थे, तो वो सारी की सारी ट्रांजैक्शंस एक बार के लिए रुक जाती हैं। ये इसका डायरेक्ट इंपैक्ट हमें देखने को मिल जाता है और इसीलिए हम लोग बात कर रहे हैं कि जो फिनटेक्स हैं इनके ऊपर काफी बड़ा इंपैक्ट आया है। अगर बात करें तो सबसे बड़ा इंपैक्ट किसके ऊपर आया है, तो सबसे पहले यहां पर niyo की बात आती है। niyo एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जिसके माध्यम से लोग बेसिकली एक अकाउंट ओपन कर रहे थे और niyo एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी था जिन्होंने एसबीएम के साथ मिलकर के इस तरह के कार्ड्स को इशू किया था। ये देखिए यहाँ पे niyo लिखा हुआ है, यहाँ पे sbm bank लिखा हुआ है और niyo ये कहता था कि अगर आप फॉरेन ट्रैवल करते हैं आप इस कार्ड को लेकर जाइए, आपके जो वहां पे ट्रांजैक्शंस हैं, जो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस हैं वो काफी सस्ते होंगे, आपको उस पर खर्चा नहीं पड़ेगा।
As compare to other cards. अगर आप कोई भी क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड लेके जाते हैं तो आपको काफी खर्चे पड़ जाते हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे, अब जो लोग ऑलरेडी फॉरेन जा चुके हैं, जिनके हाथ में ये वाला कार्ड था, तो वो सडनली काफी नेगेटिवली इंपैक्ट हो जाएंगे बिकॉज ट्रांजैक्शंस हो नहीं पाएंगी, जो भी यहाँ पे पैसा है वो एक तरीके से ब्लॉक हो जाएगा। rbi ने कहा है कि पैसा बाहर नहीं भेज सकते हैं। So among the deeply impacted is Niyo, which offers its Forex card Niyo Global Card through an exclusive partnership with SBM India. With RBI's direction, Niyo has temporarily suspended transactions on its Forex card. और इस चीज को लेकर बल्कि सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर काफी ज्यादा आउटरीच देखने को मिल रही है, बिकॉज कई सारे लोग हैं जो कि इसका इस्तेमाल कर रहे थे, बिकॉज इसमें खर्चा काफी कम था, लेकिन सडनली rbi के द्वारा इसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया है। What about the other apps, जैसे कि वो इंड मनी और वेस्टेड की बात करी, नुकसान उनको भी हुआ है लेकिन उनके लिए यहां पे बहुत बड़ा नुकसान नहीं है। वो लोग क्या कर रहे थे, जैसे मान लीजिए कोई इंडिया का सिटीजन है, उसने अकाउंट ओपन किया एसबीएम के साथ और एसबीएम के माध्यम से वो यूएस स्टॉक्स में निवेश कर रहा था। ये पूरी की पूरी जो कहानी थी ये इंड मनी या वेस्टेड की एप्स पे हो रही थी। अब क्या होगा कि अब वो एसबीएम को बाईपास करते हुए भी यूएस स्टॉक्स में निवेश कर पाएंगे डायरेक्टली। जो उनका खुद का बैंक अकाउंट है, मान लीजिए वो एचडीएफसी में है या मान लीजिए वो एसबीआई में है, तो उसके माध्यम से भी कर पाएंगे। फर्क केवल इतना है कि थोड़ा खर्चा बढ़ जाएगा, लेकिन यहां पर ट्रांजैक्शन रुकेगी नहीं। तो इनको भी नुकसान हुआ है, लेकिन यहां पर इनको बहुत बड़ा नुकसान नहीं हुआ है एज कंपेयर टू जितना नुकसान niyo को हुआ है, बिकॉज वो लोग जो है यहाँ पे एसबीएम के साथ डायरेक्ट पार्टनरशिप में थे और इसीलिए ये वाली एप्स जो है उनको काफी बड़ा झटका भी लगा है। अब क्या होने वाला है, अब एक तरफ ये भी कहा जा रहा है कि जो sbm bank है वो rbi के साथ बातचीत में लगा हुआ है to address the supervisory concerns, और उनका ये कहना है कि जल्दी ही हम लोग इन कंसर्न्स को रिजॉल्व कर लेंगे। लेकिन जो ये फिनटेक फर्म्स हैं ये दूसरी तरफ इन्होंने ऑल्टरनेटिव बैंकिंग पार्टनर्स की तरफ देखना शुरू कर दिया है to ensure the business continuity, ऐसा भी हमें सुनने में देखने को मिल रहा है। ये पूरी की पूरी कहानी हुई है sbm bank की। आशा करता हूं आपने इसमें Neobanks के बारे में काफी कुछ सीखा होगा, काफी कुछ जाना होगा। जाने से पहले दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि Testbook आपके लिए लेकर आया है SuperCoaching, जिसमें कि आप लोग अपने घर बैठे हुए जीएस, ऑप्शनल एवं सीसैट के सभी कोर्सेज की तैयारी कर पाएंगे। साथ में आपको मॉक टेस्ट और स्टडी नोट्स मिलेंगे, वो भी मात्र थर्टी थाउजेंड रुपीज में अगर आप मेरा कोड Anirudh यूज करते हैं। और इसमें आपको अलग-अलग टीचर्स के कोर्सेज इंक्लूडिंग माई कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and.